Hello my dear friend, you are again welcome to wirelessera the session of PLC microcontroller in SCADA video lecture. तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं है कि हम फोर्थ चैप्टर मतलब असेंबली लैंग्वेज जो कि लास्ट टॉपिक है हमारा PLC microcontroller और स्काडा वीडियो लेक्चर का, ये लास्ट ही चैप्टर है जिसमें कि हम पढ़ने वाले हैं आज के वीडियो लेक्चर में seven segment interfacing, seven seven segment interfacing. इससे पहले जो भी हमने टॉपिक है बहुत ही आसानी से कवर किया, तो अगर आपने नहीं देखा तो playlist में जाइए और देन आप playlist में जाके बहुत ही आसानी से सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो let's start the topic of today जो कि हम सेवन सेगमेंट पढ़ने वाले हैं। तो देखिए एक बार और बता देते हैं, कल के वीडियो में हमने इंटरफेसिंग ऑफ क्या पढ़ा था, कीबोर्ड, जिसमें हमने कीबोर्ड का इंटरफेसिंग क्यों करते हैं हमने बताया था। तो आज के हम वीडियो लेक्चर में interfacing of seven segment LED पढ़ने वाले हैं। तो सेवन सेगमेंट एलईडी क्या होता है, जैसे कि देखिए आपको पहले हम बताते हैं, जैसे आपने रेलवे स्टेशन पे आप जब गए होंगे तो इतना बड़ा बड़ा बहुत ही एलईडी देखे होंगे जिसमें टाइम दिखाता है कि मतलब अ, कितना बज गया। जैसे मान के चलिए अ, अ, अगर हमें शो करना है कि पाँच बज गया, फाइव फाइव शो करना है, तो देखिए ये वाला, ये वाला जो ए हो गया, एफ हो गया और जी हो गया, सी और डी, ये जो है हमारे एलईडी केवल ग्लो करेंगे। ऐसे अगर ग्लो किया तो हमें फाइव दिखाई देगा। अगर मान के चलिए हमें नाइन ग्लो कराना है तो इनको ग्लो करा देंगे, केवल जो ई होगा उसको हम ग्लो नहीं कराएंगे। तो एक बार इंटरफेस हो गया कि मतलब एक बार हमारा microcontroller से ये इंटर मतलब क्या हो गया, एक बार इंटरफेस हो गया तो हमें जो इनपुट मतलब आउटपुट प्रोग्रामिंग करना, हम प्रोग्राम कर सकते हैं। तो इसीलिए हमें एलईडी को क्या करना है, इंटरफेस करना है, LED interfacing with microcontroller. तो देखिए कैसे करते हैं उसको देखेंगे। Seven segment LED is very popular and it's can be display zero to nine. देखिए ये जीरो से नाइन तक के डिजिट को डिस्प्ले करता है, right. And few character A B C D, मतलब ये A B C D F G तक, मतलब ये क्या करता है हमारे मतलब एलईडी को क्या करता है, एलईडी हम यूज करते हैं वो जो कि नंबर को डिस्प्ले करता है जीरो टू नाइन तक। तो देखिए इसके बारे में हम समझते हैं कैसे डिस्प्ले करता है, कैसे हम इंटरफेस करते हैं, कैसे इंटरफेसिंग करके हम मतलब इसको यूज में लेते हैं। तो इस segment, seven segment L, a seven segment display consist of seven LED arrangement in the form of sequence eight character. देखिए जो ये हमारे एट कैरेक्टर हैं, A B C D E F G, जो ये हमारे एट कैरेक्टर हैं, इसका यूज करके हम जीरो से नाइन तक के मतलब जीरो से नाइन तक के डिजिट को हम क्या करते हैं, मतलब इस पर डिस्प्ले करते हैं। जैसे ये हो गया हमारा, देखिए ये सब जो एलईडी हैं A B C D E F G, मतलब ऐसे हमने एलईडी को अरेंज किया है। और हम प्रोग्रामिंग देंगे, एक बार इंटरफेस हो गया तो हमें जो प्रोग्रामिंग जो हमें नीड होगी, जिस टाइप के हमें आ, मतलब इंस्ट्रक्शन की नीड होगी, वैसे हम अपने मतलब अकॉर्डिंग टू प्रोसेसर हम अपने कन्वर्ट कर लेंगे। तो देखिए जैसे कि ये पोर्ट हो गया, ये जो हो गया ए, ए अगर ये इसमें जाएगा, मतलब अगर हम सेट कंडीशन देंगे तो हमारा ए ग्लो होगा, अगर इसमें देंगे तो हमारा बी ग्लो होगा, अगर हमें सी को ऑन कराना है तो सी को हम देंगे तो यहाँ सी हमारा ग्लो होगा, डी को अगर हम सेट करते हैं तो डी हमारा ग्लो होगा। ऐसे ही सब ग्लो होंगे, सबके लिए हम मतलब प्रोग्रामिंग सेट करेंगे। कैसे, देखिए कैसे डिजिट मतलब डिजिट कैसे ड्राइव पैटर्न करते हैं। तो digit drive pattern of seven segment LED display is simply different, मतलब different logic combination of A to G इन ऑर्डर टू डिस्प्ले मतलब uh, मतलब डिस्प्ले करना है तो सबके लिए प्रोग्रामिंग जो होगा अलग अलग होगा ए से जी तक। जैसे फॉर एग्जांपल देखिए ये हमारा आ, ये हमारा हाँ जी तो देखिए यहाँ से आपको समझना है कि कैसे हम न, मतलब डिजिट ड्राइव पैटर्न करते हैं। तो मान के चलिए जैसे ये हमें हमें क्या जैसे हमें डिस्प्ले क्या कराना है हमें डिस्प्ले मान के चलिए जीरो कराना है तो जीरो कराना है तो यहाँ से क्या करेंगे हम जीरो को अगर डिस्प्ले कराना है तो केवल जी जो है जी को मतलब रीसेट कंडीशन में कर देंगे रीसेट और सबको हम क्या कर देंगे सबको सेट कर देंगे। हमारे ए ग्लो होगा बी ग्लो होगा सी ग्लो होगा डी ग्लो होगा ई ग्लो होगा एफ ग्लो होगा। तो अगर ये ग्लो होते हैं देखिए ये ऐसे ग्लो होते हैं तो जीरो पैटर्न बनेगा। अगर हमें वन वन फॉलो कराना है तो केवल बी और सी को क्या करेंगे सेट करेंगे। अगर हमें टू कराना है टू को मतलब ऑन कराना है तो ये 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 ये। तो हम ए को ग्लो कराएंगे बी को ग्लो कराएंगे मतलब सेट करेंगे जी को ई को और डी को। तो ऐसे ही मतलब ड्राइव पैटर्न कैसे जैसे सबके लिए दिया हुआ है। देखिए अगर हमें डिजिट डिजिट दिया हुआ है और ये बी सी डी मतलब हमारे दिए हुए हैं एलईडी नम एलईडी के मतलब नेम दिए हुए हैं तो हमें जीरो अगर शो कराना है जीरो शो कराना है तो केवल जी को हम रीसेट कंडीशन में रखेंगे और सभी को हम सेट कंडीशन में रखेंगे। तो देखिए यहाँ से वही हमने समझाया कि जो हमारा जी होता है इसको केवल रीसेट करेंगे। रीसेट करते हैं तो हमारा जो है डिस्प्ले क्या होगा, जीरो डिस्प्ले होगा। एज वेल एज अगर हमें वन कराना है तो बी और सी को केवल सेट करेंगे। तो ये हमने बताया। देखिए जैसे हमें वन को सेट करना है, वन को सेट करना है तो बी और सी को केवल सेट करेंगे और सभी को हम क्या करेंगे रीसेट कंडीशन में देंगे। एज वेल देखिए समझते हैं जैसे हमें थ्री को सेट करना है तो थ्री को सेट करने के लिए केवल हम ए बी सी डी को सेट करेंगे, ए बी सी टी और हम मतलब किसको रीसेट रखेंगे, केवल दो को रीसेट रखेंगे, ई और एफ। देखिए यहाँ पे चलते हैं और ई एफ, ई और एफ को हम क्या करते हैं, जो हमारे ई हैं, ई और एफ, एफ कहाँ है, ई और एफ को हम क्या करते हैं रीसेट कर दिए। तो हमारा अब देखिए थ्री यहीं से देखने लगा, ये थ्री देखिए सो हो गया ऐसा थ्री। तो हमें थ्री मतलब आ, करना है तो हम किसको रीसेट करेंगे, ऐसे ही जीरो से नाइन तक आप जानते हैं कि जीरो से नाइन तक ये डिस्प्ले करता है। जीरो से नाइन तक हमारा ये जो होता है सेवन सेगमेंट एलईडी जो होता है डिस्प्ले करता है। जैसे हमें एट डिस्प्ले कराना है तो एट के लिए सभी को सेट करना पड़ेगा, वन मतलब सबको सेट करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे हम देखते हैं एट के लिए क्या दिया हुआ है। एट के लिए देखिए एट के लिए सभी को सेट करना पड़ेगा, जो भी एलईडी है सबको सेट करेंगे तो हमारा एट डिस्प्ले होने लगेगा। तो microcontroller जैसे ही हमारा ए सेवन सेगमेंट एलईडी हो गया, ये इनके पोर्ट हैं ए टू लेकर मतलब ए से लेकर एट तक, सभी को हम अपने eight zero five one microcontroller से मतलब इंटरफेस कर देंगे बाय द हेल्प ऑफ मतलब कोई भी वायर को वायर का यूज करके मतलब बसेस का यूज़ करके हम इंटरफेस कर देंगे, राइट। तो ये हमारा हो गया इंटरफेसिंग। और कल के वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले, इंटरफेसिंग ऑफ स्टेपर मोटर। तो प्लीज़ अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा तो don't forget to share as well as देखिए हमने अभी तक के मतलब जो भी टॉपिक है बहुत ही अच्छे से कवर किया। कल के वीडियो में हम स्टेपर मोटर पढ़ने वाले हैं and then A to D, D to C और उसके बाद आर टी सी इंटरफेसिंग पढ़ लेंगे and then P I C microcontroller. तो प्लीज़ वीडियो को अगर अच्छा लगा तो शेयर कीजिए as well as don't forget to मतलब subscribe and like. Thank you.